20 देखें के लिखें, what should be the value of x that the matrix does not have inverse, inverse कब नहीं होता है, जब क्या होता है, determinant की value क्या जाती है, 0 जाती है, यानि non-singular matrix होने, singular matrix होने पर inverse exist नहीं करता है, ठीक है, अब देखा आपके पास, ये आपके पास हो गया, एक matrix है, आप लिख दिए 2-8, 4-6, एह inverse दो नहीं होता है इसका हम देखें, इसके determinant value हो गई, इसके determinant value हो जाएगी, कितनी हो जाएगी, 0 हो जाएगी, तो अब इसको solve करते हैं, तो 2x सीधर होगा, 8-32, minus तो प्लस हो जाएगा, इधर जाएगा, तो आपको x के value कितनी मिल जाएगी, minus 16, simple सा question है, तो सरीकिस option number आपका भी क्या होगा, स